Hello students, आज हम डिस्कस करेंगे direction ratios of a line पिछले वीडियो में मैं डिस्कस किया था direction cosines of a line और आज हम डिस्कस करेंगे direction ratios of a line तो देखते हैं direction ratios हमारे पास एक line के क्या होते हैं मैं आपको बता दू यहाँ पे कि हमारे पास three numbers कोई भी three numbers, any three numbers are proportional to direction cosines then these numbers are direction ratios of a line या फिर हम यह कह सकते हैं कि three numbers जो direction cosines के proportional होते हैं वो ही हमारे पास क्या होते हैं direction ratios होते हैं तो यहाँ पे हम लेते हैं three numbers if three numbers are a, b and c यह हमारे पास three numbers हैं कौन कौन से a, b, c और यह किसके proportional हैं then हमारे पास क्या हो जाएगा a is proportional to l b is proportional to m and c is proportional to n ठीक है then a, b and c are direction ratios short में हम किस से लिखेंगे इसको direction ratios को drs से ठीक है तो अगर हमारे पास three numbers हैं a, b और c और यह proportional हैं किसके element के ठीक है तो यहाँ पे a, b, c हमारे पास क्या होंगे direction ratios of a line होंगे तो यहाँ से आप देखेंगे कि हमारे पास क्या है a is proportional to l b is proportional to m and c is proportional to n तो therefore अब इस proportional को remove करेंगे तो हमारे पास क्या हैगा a is equals to k l b is equals to k m and c is equals to k m ठीक है तो यहाँ से किसकी value k की value हमारे पास क्या हो जाएगी a upon l is equals to k ठीक है और इसको first देदेंगे b upon m is equals to k और c upon n is equals to k यह third है अब आप यहाँ पे देखेंगे कि सारे number किसकी equal है k की equal है तो therefore a upon l is equals to b upon m और c upon अब यह k की equal है k की equal b upon m भी है तो b upon m और c upon n is equals to k तो यह हमारे पास y equation first second and third से में यह मिलेगा यहाँ पे तो यह हमारे पास relation आगया इसमें अब यहाँ पे हम क्या relation लेते हैं कि a b c हम क्या ले रहे हैं यहाँ पे direction ratios ले रहे हैं और यह इसके क्या है proportional है अब यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि यह जो number है न a b c यह unique नहीं होते हैं कैसे unique नहीं होते हैं कि आप यह देखो यहाँ पे हमने कितना ले लिया two और element अगर हमारे पास किसी भी line की जो element है वो 1, 2, 3 ले रहे हैं कितनी ले रहे हैं 1, 2, 3 हम यह मान के चल रहे हैं कि element कितनी है 1, n की value 2 और n की value 3 है ठीक है अब हम कोई भी number लेगे जो इनके proportional है तो हम यह ले रहे है जैसे यह हमारे पास कितना आ गया 2 यह हमारे पास 4 और यह हमारे पास 6 तो यहाँ पर हमारे पास कितना आ गया 2 is equals to 2 is equals to 2 अब यही number अपन कितने ले ले लेते 4 यह हमारे पास कितने हो गये 8 यह हमारे पास कितने 12 तो आप देखेंगे यह 1, 2 और 3 तो इससे हम इसको divide करेंगे तो यह 4 आ गया ठीक है यह कितना आ गया हमारे पास यह भी हमारे पास 4 आ गया और यह भी हमारे पास कितने हो गये 4 आ गये तो यह हमारे पास कितना आ रहा था 222 और यहां से भी कितना आ रहा है 444 ठीक है तो यहाँ पर आप देखें कि हमारे पास इसमें जो यह जो number 44 यह 2 से divided हो सकता है इगी नी हो सकता है हो सकता है ठीक है तो यह number हमारे पास क्या नहीं होते हैं ABC unique नहीं होते हैं हमारे पास LMN क्या होंगे unique होंगे but ABC are not unique कोई भी number हो सकते हैं ठीक है एक set ले रहे हैं ABC का उसी set से जो ratio आ रहा है तो इस तरीके से यह unique नहीं होगे LMN unique होगे ठीक है? अब आप यहाँ से देखें हम यहाँ पर जो number लिए हमने A is equals to KL, B is equals to KM और C is equals to KN उसको हम किसमें use करेंगे? relation between direction ratios and direction cosines बहुत important relation है हमारे पास क्या है? relation between direction ratios and direction cosines दोनों के between क्या लेंगे? relation लेंगे अब आप देखें यहाँ पर जो हम relation लेने जा रहे हैं कि हमारे पास क्या होता है? L square, M square और N square कितना होता है? इनका sum 1 होता है और हमारे पास A is equals to क्या है? KL B is equals to KM and C is equals to KN सभी numbers हैं यहाँ पर तो हमारे पास क्या हो गया? A upon L A upon K is equals to L First B upon K is equals to M and C upon K is equals to M यह equation second और यह equation second और यह third by equation first, second and third तीनोग हम use करने जा रहे हैं तो यह इसमें put up कर देंगे तो हमारे पास क्या हैगा? A square upon K square B square upon K square और C square upon K square is equals to 1 तो यहाँ पर क्या है? A square plus B square plus C square is equals to K square तो K की value कितनी आगई? root ले लेंगे दोनों तरफ plus minus A square B square और C square यह हमारे पास क्या हो गया? K हो गया ठीक है? तो K की value आगई हमारे पास L किसकी equal है? A upon K के तो यहाँ पर हमारे पास जो direction cosine साएंगी वो हमारे पास क्याएंगी सबसे पहले हम क्या लेंगे L तो L क्याएगी A upon K तो यह plus minus तो आई रहा है तो plus minus A upon root A square, B square और C square M क्याएगा? plus minus B upon root A square, B square और C square and N is equals to plus minus A C upon root A square plus B square और C square तो यह हमारे पास कहाएंगी direction cosine कब? जब हमारे पास direction ratios क्या होंगे? A, B, और C होंगे अगर हमें direction ratios गीवन है तो हम direction cosine find कर सकते हैं L is equals to plus minus A upon root A square plus B square plus A, C square से find कर सकते हैं और N की value plus minus B upon root A square plus B square plus C square से और N की value plus minus C upon root A square plus B square से स्क्वेर से हम यह क्या कर सकते हैं, find कर सकते हैं, ठीक है, तो यह relation है, किसके अंदर, direction ratios और direction cosines के अंदर, अब हम एक एक ग्जम्पल लिलते हैं, हम पे, find the direction cosines of a line, if direction ratios of line are minus 1, 2 and 3, यह हमें direction ratios given है, हमें क्या चीएं, direction cosines चीएं, तो since हम क्या लिख सकते हैं, a is equal to minus 1, b is equal to 2 and a, c is equal to 3, तो हमें ज़रत किसके पड़ेगी, root a square plus b square plus a, c square की ज़रत पड़ेगी, तो यह हो गया, root minus 1 का square क्या करेंगे, 1, 2 का square, ठीक है, और यह 3 का square, तो हमारे पास कितना हो गया, 1 plus 4 plus a, 9, तो हम यह कह सकते हैं, कि root a square, b square और c square की value कितनी हो गई, root 14, ठीक है, तो therefore, l is equal to direction, cosines कि आएंगे हमारे पास, plus minus a upon root a square, b square और c square, तो क्या जाएगी first, plus minus, कितना है, minus 1, ठीक है, तो यह minus 1 क्या करतेगा, plus को तो क्या करतेगा, minus, minus को क्या करतेगा, plus, तो हम क्या लिख सकते हैं, minus plus 1 upon root a, 14, m की value कितनी हैगी, plus minus b upon root a square, b square और c square, तो यह हमारे पास कितनी हो गई, plus minus 2 upon root 14, ठीक है, and n की value हमारे पास किया हैगी, plus minus, कितना है हमारे पास, 3 upon root 14, तो इस तरीके से हम क्या find कर सकते हैं, direction ratios से direction cos find कर सकते हैं, ठीक है, जब हमें direction ratios given होगे, ठीक है, अब हम next, यह तो हमें direction ratios given थे, अब हमें क्या given होगे, if and points of a line are x1, y1, z1 and x2, y2, z2, then direction ratios and direction cos, दोनों find करने में, अगर एक line two point से pass हो रही है, जैसे यह line है, यह point a से pass हो रही है, x1, y1 और z1 से, और second line हमारे पास किस से pass हो रही है, x2, y2 और z2 से, ठीक है, तो अब हमें इसके direction ratios find करने, तो कैसे आएंगे हमारे पास direction ratios, सबसे पहले हम बात करते हैं किसकी direction ratios की, तो आप देखें, a is equals to, यहाँ पर क्या आएगा, x2 minus x1 आएगा, क्या आएगा, x2 minus x1, b यहाँ पर क्या आएगा, y2 minus y1 आएगा, and जो c आएगा, वो हमारे पास आएगा, z2 minus z1, यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, कि हमारे पास two point से pass होने वाली जो line है, उसके direction ratios आएगे, a x2 minus x1, d y2 minus y1, and c z2 minus z1 हमारे पास क्या होंगे, यहाँ पर direction ratios of a b होंगे, now अगर हमारे पास क्या आगया, a b c आगे, तो direction cosine करने में कोई दिक्कत ही नहीं है, क्योंकि अभी हमने पढ़ा है, plus minus a upon root a square, b square और c square, और m हम क्या ले लेंगे, यहाँ पर, plus minus b upon root a square, b square और c square, and n is equals to plus minus c upon root a square, b square और c square, तो यह हमारे पास क्या हो जाएंगे, direction, cosine हो जाएंगे, और यह direction ratios हम find कर लेंगे, x2 minus x1 से, by2 minus y1 से, और c, z2 minus z1 से, ठीक है, तो इस तरीके से हम क्या find कर सकते हैं, element find कर सकते हैं, और a, b, c find कर सकते हैं, अब यहाँ पर मैं एक important बात और बता देता हूं आपको, कि अगर हमारे पास one point even है, और एक point हमारे पास कैसा है, origin है, ठीक है, यह हमारे पास a है, और यह x, y और z है, ठीक है, अब यह line क्या होगी, ओए, तो जब origin से रिस से pass होने वाली जो line है न, उसमें आप देखेंगे, कि हमारे पास है, origin तो 00 है, ठीक है, origin तो क्या है, 00, तो यहाँ पर बड़ा important fact हम डिस्कस कर रहे है, कि अगर हमारे पास origin से pass होने वाली line है, और एक point हमारे पास क्या given है, x, y और z, ठीक है, तो यहाँ पर सबसे पहले direction ratios of O.A. क्या होगे, x2 minus x1 यानि, x, b का मतलब क्या होगया, y, and c, का मतलब हमारे पास क्या होगया, z, यह अच्छे से समझ लें आप, कि हमारे पास origin से pass होने वाली line, या फिर अब हमें यह ऐसे कह सकता है, कि यह हमारे पास एक vector है, ठीक है, और हम इसको किसे represent कर रहे है, r vector से, तो यह कौन होगया, r vector, तो यह vector क्या बनेगा, पता है हमें, x i cap, y, j cap, और z k cap, ठीक है, तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, कोई भी vector जब हमें given है, r vector, और i के साथ, j के साथ, और k के साथ, हमें क्या मिलेंगे, हमें मिलेंगे direction ratios, क्या मिलेंगे, direction ratios, x, y, and z, ठीक है, और जब हमारे पास क्या होगा, r cap होगा, तो मैंने पिछले वीडियो में बता है था, l i cap, m j cap, और n k cap, इसके अंदर हमारे पास क्या होँगे, direction, cosines, क्या होँगे direction, cosines, x, y, z हमारे पास क्या है, direction ratios, एक vector के अंदर, और unit vector के अंदर क्या है, direction, cosines, कौन, l, m, और n, ठीक है, तो यह बड़ी important condition है, हमें ध्यान रखनी है, कोई simple vector आता है, तो उसके अंदर हमें direction ratios मिलेंगे, और जब हमारे पास unit vector आता है, तो उसमें direction, cosines से मिलेंगे अपने को, अब यहाँ पर मैं यह भी बता देता हूँ, कि यह unit vector है, तो इसका जो magnitude है, वो always कितना है, 1 है, तो अब यहाँ पर आप देखेंगे, कि यह element है, जब हम point की बात करेंगे, इस vector के अंदर, थीक है, तो यह LMN, यहाँ पर x, y, z की जगे use होंगे, क्योंकि आप इसमें क्या कर रहे हो, divide कर रहे हो, magnitude of our vector को, तो वो value तो कितनी है, 1 है यहाँ थीक है, तो हम जब भी अगर किसी unit vector को, या LMN, अगर हमें किसी line के given होंगे, तो अगर हम इसको point form में लिखेंगे, तो हम उस point को LMN लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, LMN, क्योंकि इसका magnitude कितना होता है, 1 होता है, क्योंकि root L square, plus M square, plus N square की value कितनी होती है, 1 होती है, तो यह ध्यान रखेंगे, जब भी किसी line के, अगर हमें LMN given है, direction cos given है, और उस line को आप इस तरीके से लिख रहे हो, एक origin से पास हो रही है, और एक end point है, तो उस end point को हम यहाँ पे क्या लिख लेंगे, LMN लिख लेंगे, क्योंकि आपको पता है, root L square, plus N square, plus N square की value कितनी होती है, 1 होती है, ओके, अब यहाँ पे आप देखें, if a line passes through points A 1, minus 1, 3 and B हमारे पास है 0 1 and 1 अगर हम यह ले लेते हैं ठेक है न? Then Find Direction Ratios and Direction Cosines of Line Simple ता question है कि 2 end points given है इसके और हम इसके Direction Ratios और Direction Cosines Find करने, तो यहाँ पर आप देखें कि जब हम Direction Ratios की बात करेंगे, तो हमारे पास जो A होता है, वो क्या होता है X2-X1, तो हमारे पास कितना है, X2-X1 0-1, यानि-1 B हमारे पास क्या होता है, Y2-Y1 तो 0 1-1, तो 1, कितना हो गया, 2 और C हमारे पास, Z2-Z1 तो यहाँ पर हमारे पास कितना हो गया Z2-Z1 1-3, तो 2, ठीक है तो therefore, यह तो हमारे पास क्या होगे Direction Ratios, अब हमें ज़रुद किसकी पड़ेगी A square, root A square plus B square C square तो यह कितना हैगा, 1 यह plus 4, plus 4 root 9 it means 3, तो therefore, Direction Cosines, तो हमारे पास L is equals to, plus minus आता है, तो यह A की value कितनी है minus 1, तो minus plus 1 upon 3 M की value कितनी आएगी plus minus 2 upon 3 and N is equals to minus plus 2 upon 3 तो इस तरीके से हम एक line के direction ratios और direction, Cosines find कर सकते हैं, जब हमें उसके end points given हो ओके students तो यह हमारे पास क्या था direction ratios थे, एक line के मैं फिर्सरिवाइज कर देता हूँ 3 numbers लेने, अगर वो number proportional है, किसके proportional है, LMN के तो उन numbers को हम क्या बोलेंगे, direction ratios बोलेंगे, क्या बोलेंगे direction ratios बोलेंगे ठीक है, और direction ratios और direction Cosines में जो relation होता है, वो हमारे पास क्या होता है, L की value plus minus A upon root A square plus B square और M की value plus minus B upon root A square plus B square and, और last N is equals to plus minus C upon root A square plus B square से find कर सकते हैं अब यहाँ पे हमने दूसरा concept यह था, कि two end points से अगर line pass होती है, तो उसके direction ratios क्या हैं, तो X2 minus X1, Y2 minus Y1, और Z2 minus Z1, जब हमारे पास ABC आ जाएंगे, तो same process से फिर हम क्या find कर लेंगे, element find कर लेंगे, और जो मैंने एक important concept बता है आपको कि अगर हमारे पास से एक simple vector है, ठीक है, तो उसके अंदर हमें क्या मिलेंगे हमेशा, direction ratios और unit vector के अंदर हमें क्या मिलेंगे, direction cosines, element मिलेंगे, ठीक है, और जब हम एक unit vector given है एक line का, और उस line को हम एक part में ले रहे हैं, एक part हम उसका origin ले रहे हैं, दूसरा part हम उसमें क्या लेंगे, उसके points क्या लेंगे element use कर लेंगे, उसमें, ओके students